Hello ji, welcome my channel. तो आज हम कढ़ाई वाले सूट की कटिंग करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। इसमें मैंने सभी डाउट क्लियर किए हैं कि हमने कितना आर्मोल लेना चाहिए और कितना तीरा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये देखिए, मैंने ये कुर्तियों का कपड़ा ले लिया है। ये अलग अलग पीस थे, सलवार वाला पीस अलग और कमीज वाला अलग। तो सबसे पहले हम आगे के पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, ये इस तरह की कढ़ाई है इस सूट में। तो अब हमने सेंटर ले लेना है। तो इस तरीके से हम सेंटर ले लेंगे और बराबर कपड़े को फोल्ड करेंगे। तो देखिए, कुर्ती का नाप हम मैंने दे दिया है, इस तरीके से है। तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से हमने कपड़े को बिछा लेना है, अच्छे से सेट करते हुए सेंटर पॉइंट फोल्ड कर लेना है। तो लंबाई हमने इसकी 41 रखनी है, तो उसमें हम एक प्लस करेंगे और 42 इंच पर इस तरीके से निशान लगाएंगे। ये हमने तैयार रखना 41 और इसमें हम एक प्लस करेंगे और 42 इंच पर हम निशान लगाएंगे। अब हमने जो नीचे वाला वर्क है उसको ऊपर वाले से सेट करते हुए सेंटर रखते हुए पिन अप कर लेना है, अच्छे से बिछा लेना है कपड़े को। तो ये देखिए, मैंने नीचे और ऊपर वाले को इस तरीके से मिलाया है और यहाँ पर हम पिन्स लगा लेंगे ताकि हमारे कपड़ा आगे पीछे नहीं होगा, अच्छे से सेट हो जाएगा और बीच में हमारी कढ़ाई जो बीच में आ जाएगी। तो ये देखिए, मैंने पूरे में पिन अप कर लिया है। ये देखिए, इस तरीके से बिछा लेना है कपड़े को। अब हम इस तरीके से 7 इंच पर एक निशान लगाएंगे और 14 इंच पर एक निशान लगाएंगे कमर का, और हिप का निशान लगाएंगे 21 इंच पर। तो ये देखिए, हमने इस तरीके से 3 निशान लगा लेने हैं। इन निशानों को अब सीधा कर लेंगे।
तो देखिए मैंने इस तरीके से निशानों को सीधा कर लिया है। अब हम तीरे का निशान लगाएंगे। तीरा हम 6.5 इंच लेंगे, आर्म होल हम 7 इंच ले लेंगे। अब हम यहाँ से 7 इंच पर ही निशान लगाएंगे और बराबर करेंगे, एक बॉक्स बनाएंगे। अब हम यहाँ से हाफ इंच डाउन ले लेंगे तीरे को। ये बहुत ही ज़रूरी है, हाफ इंच नीचे की तरफ डाउन करना है तीरे को आर्म होल की साइड से। अब हम चेस्ट का नाप ले लेंगे। चेस्ट हमारी 34 इंच है, उसका हम फोर्थ भाग करेंगे तो 8.5 पर निशान लगाया है। अब हम कमर का निशान लगाएंगे तो जितनी हमारी कमर है उसका फोर्थ भाग करेंगे। और ये आधा इंच मैंने प्लेट के लिए निशान लगाया है, जो हमारी प्लेटें डलेंगी तो आधा इंच हमने एक्स्ट्रा ले लेना है। अब हम हिप का निशान लगाएंगे। हिप हमारी जितनी है उसका फोर्थ भाग करके निशान लगाएंगे। इन निशानों को हम इस तरीके से तिरछा मिला देंगे। अब हमने घेरा जितना रखना है तो इसका हमने 38 इंच घेरा है, 19 इंच पर निशान लगा लेंगे। तो घेरे का हमने आधा ही रखना है, यानी कि 2 से डिवाइड करना है। और ऊपर जो हमारा फिटिंग का मेजरमेंट है उसको हमने 4 से डिवाइड करना है। तो इस तरीके से हम जो हमारा आर्महोल है उसके सेंटर में निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो जो मैंने अंदर निशान लगाया है वो हमारे आगे के पार्ट की छंटाई होगी और ये हमने निशान लगाया है तो यहाँ से हमारे बैक पार्ट की गोलाई हो जाएगी इस तरीके से। ये देखिए ये हमारे बैक पार्ट की गोलाई है और जो हमने अंदर की साइड निशान लगाया था वहाँ से हमारी इस तरीके से आगे के पार्ट की आर्महोल की गोलाई हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं। तो ये हमारा बैक पार्ट के लिए है और ये हमारा फ्रंट पार्ट के लिए आर्महोल है। ठीक है जी। अब हम 2-2 इंच पर एक्स्ट्रा जो हमारा अंदर मार्जिन है उसके लिए निशान लगा लेंगे, जहां से हम कपड़े को कट करेंगे। 1.5 या 2 इंच एक्स्ट्रा कपड़ा ले लेना है इस तरीके से।
अब हम जो सेंटर में प्लेटें डालेंगे उनके निशान लगाएंगे। तो 11 इंच पर मैंने यहाँ पर निशान लगाया है। अगर आपका भारी साइज है तो आप 12 इंच पर भी लगा सकते हैं। तो यहाँ से मैंने 3.5 इंच पर निशान लगाया है और 6 इंच की लंबी प्लेटें डाली हैं। यहाँ से भी हम 3.5 इंच पर इस तरीके से निशान लगाएंगे। अब ये 6 इंच के सेंटर में 3 इंच पर निशान लगाएंगे। हाफ हाफ इंच दोनों साइड से दबा लेंगे सेंटर से। इस तरीके से प्लेटें डलेंगी। अब हम इस कोने को इस कोने से मिलाएंगे और एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो हमने इस तरीके से 2 इंच पर यहाँ पर निशान लगाना है और 2 इंच पर यहाँ से और 2 इंच पर यहाँ से निशान लगाना है। तो ये हमारी प्लेटें सूट के में प्लेटें डलेंगी यहाँ पर। तो ये इसे हम इस तरीके से सीधा करेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से प्लेटें डालेंगे तो आपकी फिटिंग परफेक्ट आएगी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए, हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। अब जो हमने पिन अप किया था सेम उसे हम इसी तरीके से बैक पार्ट पर भी रखेंगे और कट करेंगे और बाद में हम दूसरी साइड भी निशान लगा लेंगे कुर्ती के। तो अभी हमें पिन नहीं हटानी है फ्रंट पार्ट की, उसे हम सेम ऐसे का ऐसा इस पर रखेंगे और कट करेंगे। तो देखिए, हमने अच्छे से कपड़े को सेट कर लेना है और उसके ऊपर हम फ्रंट पार्ट को इस तरीके से रखेंगे बराबर। तो ये देखिए, हमने बैक पार्ट को अच्छे से सेट कर लिया है, बराबर रखना है। ये देखिए, अब हम इसके साइड में बराबर कट करेंगे इसके कपड़ा। अब हम फ्रंट पार्ट को हटा देंगे, इसकी हम बाद में छंटाई करेंगे। पहले हम बैक में प्लेटें के निशान लगाएंगे। तो बैक में मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है, 6 इंच पर, और यहाँ से हमने 3.5 इंच पर सेम जैसे हमने आगे की साइड डाली है उसी तरीके से हमने बैक साइड में भी प्लेटें डाल लेनी है।
अब हम गले की निशान लगाएंगे। तो 8 इंच डीप रखना है हमने बैक नेक को। ऊपर से हम 3 इंच पर एक निशान लगाएंगे। ये हमने यहाँ पर 2.5 इंच पर निशान लगाना है और ऊपर भी हमने 2.5 इंच पर ही निशान लगाना है। मटका शेप गला ड्रॉ करेंगे हम, बैक नेक मटका शेप का बनाएंगे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर निशान लगाने हैं। ये हम बिना बुकरम के बनाएंगे गले को। तो देखिए मैंने बैक नेक की कटिंग कर दी है। इसी के बराबर का हम कपड़ा लेंगे और अंदर फोल्ड कर देंगे। अब हम दूसरी साइड भी प्लेटें लगा लेते हैं। तो ये देखिए हमने दोनों साइड प्लेटें ड्रॉ कर ली हैं। ये हमारे बैक पार्ट की भी कटिंग हो गई है। ये हमारा फ्रंट पार्ट है। अब हम इस पर आर्म होल की छंटाई करेंगे। तो देखिए हमने आधा इंच पर इस तरीके से निशान लगाना है।
तो देखिए यहाँ पर हमने आधा इंच कट करना है कपड़ा, जिससे इससे हमारा जो नेक है वो पीछे की तरफ नहीं जाएगा।
और यहाँ से तो हमने जो निशान लगाए थे आर्म होल की गोलाई इस तरीके से देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी इस तरीके से प्लेट डलेगी। तो ये हमारा आधा इंच कपड़ा सिलाई में दब जाएगा। तो यहाँ से हमने आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है, जो कि मैंने पहले पूरा लिया था। तो वहाँ पर हमने आधा इंच इस तरीके से एक्स्ट्रा लेना है। अगर हम कुर्ती में प्लेट डाल रहे हैं तो, अगर आप simple kurti बिना प्लेट के बनाते हैं तो आपने पूरा लेना है, फोर्थ भाग करना है फिटिंग का और निशान लगाने हैं। तो ये प्लेट डलेंगी कुर्ती में, तो ध्यान रखना है। अगर हम प्लेट डाल रहे हैं तो ऊपर से आधा आधा इंच ज़्यादा लेना है फिटिंग में। तो ये देखिए हमने दोनों साइड प्लेट के निशान लगा लिए हैं।
तो ये देखिए हमने फ्रंट और बैक पार्ट की कटिंग कर ली है। अब हमने लंबाई देख लेते हैं एक बार फिर। तो ये देखिए हमारा यहाँ पर आता है, तो इस पट्टी को हम दोबारा लगाएंगे फिनिशिंग के साथ। तो ये देखिए बॉर्डर पर ये इस तरीके से बॉर्डर है, तो ये नीचे हम घेरे पर बाद में लगाएंगे। तो ये देखिए हमने बैक और फ्रंट की कटिंग कर ली है। अब हम बाजू की कटिंग भी करेंगे। तो जो हमारा साइड से कपड़ा बचा था उसमें से हम बाजू निकालेंगे। तो देखिए कपड़े को इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए सबसे पहले हमने देख लेना है यहाँ से हमने 8.5 इंच लेना है, पूरा है या नहीं। अगर हमने पूरा लेना है 8.5 इंच तो यहाँ पर हमारी म्यानी डलेगी बाजू में। तो देखिए लंबाई हमने 16 इंच तैयार रखनी है, तो हम यहाँ पर 16 इंच ही लेंगे क्योंकि यह हमारी मोहरी के आगे फ्रील लगेगी 1 इंच की, तो हमारी 16 इंच तैयार रह जाएंगी स्लीव्स। तो हम यहाँ पर जो फिटिंग का निशान है वो लगाएंगे और एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए निशान लगाएंगे और कट करेंगे स्लीव्स को। तो यहाँ पर हमने बराबर किया है, यहाँ से हम 3 इंच डाउन लेंगे और यहाँ से 1 इंच पर निशान लगाएंगे और आर्महोल की गोलाई दे देंगे इस तरीके से। यहाँ पर हम 8 इंच हमने आर्महोल तैयार रखना है और यहाँ पर ये मार्जिन रहेगा। तो इस तरीके से हम निशान लगाएंगे और कट करेंगे। अब हम म्यानी कट करेंगे। तो ये देखिए कपड़े को हम इस तरीके से डबल फोल्ड लेंगे और आधा इंच हम ऊपर रखते हुए बराबर बिछा लेंगे और इसके बराबर कट कर देंगे। तो ये देखिए ये यहाँ पर जॉइंट होगा कपड़ा हमारा इस तरीके से। अब हम दो इस तरीके से खोल लेंगे बाजू को और आगे के आर्म होल की छंटाई करेंगे यहाँ से।
तो ये हमारी, तो ये देखिए हम इस तरीके से एक लंबी पट्टी लेंगे 3 इंच चौड़ी, और उसकी हम इस तरीके से फ्रिल बनाएंगे और बाजू के आगे अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम बाजू तैयार करेंगे। तो ये देखिए इसे हम बराबर कर लेंगे। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि और भी हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you, thanks for watching.